Welcome back to our channel dear student, मैं देवेंद्र आपका चैनल The Online Basta में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, आज के वीडियो में हम एसएसटी के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और आज के वीडियो में हम लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। स्टूडेंट, इस वीडियो में मैंने सिर्फ उन्हीं प्रश्नों को ले रखा है जो गत वर्षों में लगातार रिपीट हो रहे हैं, यानी वो हर साल आ रहे हैं या हर दूसरे साल आ रहे हैं। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे, वीडियो के अंत तक आप बने रहेंगे। जैसे मैं प्रश्न बता रहा हूं आप उनको अच्छे से समझेंगे, उनको अपनी कॉपी में नोट भी करेंगे। स्टूडेंट, इससे पहले हम शुरू करें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। जो सब्सक्राइब बटन है इस समय आपकी स्क्रीन पर विजुअल है, आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। जो हमारा टारगेट है वो आपके 100% मार्क्स को अचीव कराने का है, ठीक है। तो आप इसमें आप अगर ध्यान से देखेंगे तो आपके लिए ये बहुत मुश्किल नहीं होगा अचीव करना। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारा पहला प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस आर्थिक मंदी के भारतीय अर्थव्यवस्था व्यवस्था पर पड़े तीन प्रभावों को बताइए। यानी जो दुनिया में उन्नीस सौ उनतीस में आर्थिक मंदी आई थी उसका भारतीय अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा, उसमें से आपको सिर्फ तीन प्रभावों के बारे में बताना है। तो आप इसका आंसर ऐसे लिख सकते हैं। यहाँ पे से आप लिखेंगे कि भारतीय उद्योग पर महामंदी के प्रभाव, ये आपकी हेडिंग हो जाएगी। पहला प्रभाव ये रहा कि महामंदी ने भारतीय व्यापार को काफ़ी प्रभावित किया। 1928 से 1934, 1928 से 1934 के बीच में जो देश का आयात निर्यात था वो घट के लगभग आधा रह गया। दूसरा प्रभाव क्या पड़ा कि किसानों और काश्तकारों पर दोहरी मार पड़ी। कौन सी दोहरी मार पड़ी? एक तो 1928 से और 1934 के बीच में जो गेहूं की कीमत थी वो 50% कम हो गई, यानी मूल्य आधा हो गया। लेकिन जो अंग्रेजी सरकार थी उसने लगान में कोई भी छूट नहीं दी। तो एक तो आय कम हो गई और लगान बराबर रहा। तो आप पहला कारण ये, दूसरा प्रभाव ये, पहला प्रभाव दूसरा प्रभाव, एक तो आयात निर्यात घट गया और कीमत भी घट गई। अब हम तीसरा प्रभाव देख लेते हैं। तीसरा प्रभाव क्या था? महामंदी के दौरान किसानों और काश्तकारों सहित अनिश्चित आय वाले सभी लोगों के खाने के लाले पड़ गए। यानी जो किसान काश्तकार के अलावा जो दैनिक भोगी कार्यक्रम थे, दिहाड़ी मजदूर थे, उनके खाने के लाले पड़ गए और उनको घर चलाने के लिए अपने घर के जो गहने जेवर थे उनको बाजार में बेचना उन्होंने शुरू कर दिया। तो आप यहाँ से और यहाँ तक अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे, या आप स्क्रीनशॉट रख लेंगे, या दो तीन बार अगर आप देखते हैं तो आप आसानी से इसको समझ जाएंगे, प्रश्न को आप याद कर लेंगे। चलिए अब हम दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न लेते हैं। दूसरा प्रश्न है, प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत का औद्योगिक उत्पादन बढ़ने के क्या कारण थे? यानी जो प्रथम वर्ल्ड वॉर हुई थी, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी, उसमें भारत का जो औद्योगिक उत्पादन बढ़ गया था, इसके क्या कारण रहे होंगे? ठीक है, तो आप उत्तर लिखेंगे कि प्रथम विश्व युद्ध के समय निम्नलिखित कारणों से भारत का औद्योगिक उत्पादन बढ़ा। ठीक है, नंबर एक, नंबर दो करके लिखेंगे। पॉइंट वाइज, पॉइंट वाइज लिखना हमेशा अच्छा माना जाता है और ज़्यादा मार्क्स आपको दिलाता है। ठीक है, तो पहला बिंदु है ब्रिटिश कारखाने सेना की जरूरतों को पूरा करने के लिए युद्ध संबंधी उत्पादन में व्यस्त थे। यानी ब्रिटेन के जितने भी कारखाने थे वो सेना की जरूरतों को ही पूरा कर पा रहे थे, इसलिए भारत में मानचेस्टर से माल का आयात कम हो गया, यानी उन्होंने हमको बेचना बंद कर दिया। ठीक है, और उसका कारण क्या हुआ कि इंग्लैंड से भारत कम सामान आया, तो उसका प्रभाव ये हुआ कि भारतीय बाजारों को रातों रात एक विशाल देशी बाजार मिल गया। ठीक है, तो पहला कारण ये रहा। अब इसका हम दूसरा और तीसरा कारण भी लिखते हैं। आपने आई होप कि पहला कारण आपने नोट कर लिया होगा। दूसरा कारण यह है, युद्ध लंबा खींचा तो भारतीय कारखानों में भी फौज के लिए जूट की बोरियां, फौजियों की वर्दी, टेंट, चमड़े के जूते, घोड़े व खच्चर की जीनें और बहुत सारे सामान बनने लगी। इसको आप खच्चर लिखेंगे हैं, ये खच्चर हो गया है, इसको खच्चर लिखेंगे, खच्चर की जो जीनें हैं और अन्य सामान यहाँ बनने लग गए। ठीक है, तीसरा क्या हुआ, नए कारखाने लगाए जाने लगे। पुराने कारखाना, जो पुराने कारखाने थे वो कई पालियों में चलने लग गए, यानी जो पहले सिर्फ सुबह से शाम तक चलते थे अब वो 24 आवर शिफ्ट के वाइज चलने लग गए। ठीक है, और जो काम के घंटे थे मज, नए मजदूर रखे जाने लगे और जो हर एक के काम के घंटे थे वो पहले से ज़्यादा हो गए थे। ठीक है, यानी जो मजदूर पहले आठ घंटे काम करता था अब वो बारह घंटे तक काम कर रहा था। ठीक है, ओवर टाइम भी कर रहा था, और जिससे क्या हुआ, युद्ध के दौरान औद्योगिक उत्पादन तेज़ी से बढ़ा। स्टूडेंट, अगर मैं तेज़ी से बोल रहा हूँ तो आप वीडियो को पॉज करें, अपनी कॉपी में नोट करेंगे। ठीक है, जो प्रश्न समझ में नहीं आ रहा है तो उस प्रश्न को दोबारा तिबारा देखेंगे, जिससे कि आपको वो प्रश्न अच्छे से आ जाए। ठीक है, तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, और ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। परिवहन तथा संचार के साधन किसी देश की जीवन रेखा कहलाते हैं। इन ये प्रश्न जो ले रखे मैंने, ये कई तरीके से पूछे जा सकते हैं, लेकिन आंसर उनका यही होगा। ठीक है, विवेचना कीजिए। तो पहले आप इसमें क्या करेंगे, आप पहले परिवहन हेडिंग डालेंगे और फिर संचार के साधन हेडिंग डालेंगे, जैसे हमने यहाँ कर रखा है। आप उत्तर लिखेंगे, परिवहन तथा संचार किसी देश की जीवन रेखा तथा अर्थव्यवस्था का आधार कहे जाते हैं। क्यों कहे जाते हैं? तो इसके निम्नलिखित कारण हैं। तो पहले हम परिवहन के बारे में लिखेंगे कि परिवहन किसी देश का आधार क्यों कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे परिवहन डालेंगे और बिंदु संख्या एक लिखेंगे। वस्तुओं तथा मनुष्य को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने का कार्य परिवहन करता है। ठीक है, परिवहन व्यापार का मुख्य आधार होता है और लोगों के आवागमन का भी मुख्य साधन होता है। इस कारण परिवहन देश की जीवन रेखा है। यानी कोई चीज़ अगर दक्षिण भारत में उग रही है और उसको उत्तर भारत तक लाना है तो परिवहन ही उस ये कार्य कर सकता है। ठीक है, दूसरा, किसी भी देश के विकास उसके व्यापार पर टिका होता है। व्यापार जितना सुगम और तीव्र होगा, देश का विकास भी उतना तीव्र होगा। तो ये परिवहन के बारे में आपने नोट कर लिया है। अब हम संचार के बारे में देखते हैं कि संचार क्यों जरूरी है। नंबर एक, संचार का माध्यम, संचार एक महत्वपूर्ण माध्यम है जिसका प्रयोग संदेशों को एक जगह से दूसरे जगह भेजने के लिए किया जाता है, अथवा संचार साधन एक महत्वपूर्ण माध्यम है। ठीक है, ये तो एक बिंदु हुआ। अब इसका आप दूसरा बिंदु भी लिखेंगे। भारत जैसे विशाल देश जहां अनेक भाषा संस्कृति के लोग रहते हैं, वहां पर परिवहन और संचार के साधन पूरे देश को एक सूत्र में बांधे रखने का कार्य करते हैं। और उसके बाद आप कंक्लूजन लिखेंगे, अतः हम कह सकते हैं परिवहन और संचार के साधन देश की अर्थव्यवस्था का आधार होते हैं और देश की जीवन रेखा कहलाते हैं। तो ये इस प्रश्न का सटीक आंसर हो गया। ठीक है, तो जैसे स्टूडेंट मैंने पहले भी बताया आपको कि इस वीडियो में हमने क्या कर, कर रखे हैं, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न ले रखे हैं। यानी आप अगर उनको कम करके लिखते हैं तो लघु उत्तरीय में आ जाएंगे और आप उनको पूरा लिखते हैं तो वो दीर्घ उत्तरीय में आ जाएंगे। अगर आपने अति लघु उत्तरीय मैप संबंधी प्रश्न नहीं देखे तो उन सब के वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। कुछ मॉडल पेपर भी हमने सॉल्व कर रखे हैं, उनका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। पिछले गत वर्षों के कुछ पेपर हमने सॉल्व कर रखे हैं, उनका भी सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आप उनको भी अवश्य देखें, पेपर देने से पहले उनको अवश्य देखें, जिससे कि आप, जैसे मैं शुरू में बताया कि हंड्रेड परसेंट मार्क्स आप अचीव कर पाएँ, ये हमारा लक्ष्य है। ठीक है, आपका भी लक्ष्य यही होगा कि आप हंड्रेड परसेंट मार्क्स अचीव करें। तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत सरकार द्वारा उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी पारित किए जाने के दो प्रमुख कारण लिखिए। अब इसमें शॉर्ट आंसर भी हो सकता है कि भारत सरकार द्वारा उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम कब पारित किया गया, तो कब पारित किया गया, उन्नीस सौ छियासी में पारित किया गया। ठीक है, अब इसके दो प्रमुख कारण बताइए। एक प्रश्न यहाँ तक हो गया। दूसरा प्रश्न ये हो सकता है कि भारत उपभोक्ता को इस अधिनियम से कौन से अधिकार मिले हैं, उल्लेख कीजिए। ठीक है, एक क्वेश्चन और भी बन सकता है इसमें शॉर्ट आंसर कि कोपरा नाम से किस अधिनियम को जाना जाता है, तो किस अधिनियम को जाना जाता है, तो आपके लिए आंसर हो गया कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी को कोपरा के नाम से भी प्रसिद्ध है या जाना जाता है। ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया, इंट्रोडक्शन हो गया। अब आप लिखें कि इसमें क्वेश्चन पूछा था कि इसके पर पारित करने के दो कारण लिखिए। अगर लघु उत्तरीय में आएगी तो आप सिर्फ दो ही कारण लिखेंगे और दीर्घ उत्तरीय में आएंगे तो आप चार या पांच कारण लिखेंगे। ठीक है, तो पहला कारण क्या था इसका कि उपभोक्ता के अधिकार। ठीक है, तो पहला कारण ये हो गया उपभोक्ता अधिकार। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत उपभोक्ताओं को कानूनी तौर पर छह अधिकार प्राप्त किए गए। मैंने वो इटैलिक में लिखे हैं, ये तिरछे करके लिखे हैं। तो आप देखेंगे पहला अधिकार क्या था, सुरक्षा का अधिकार, सुनवाई का अधिकार, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार, सूचित किए जाने का अधिकार, चयन का अधिकार और क्षतिपूर्ति पाने का अधिकार। तो ये छह अधिकार इस कानून में दिए गए हैं। ठीक है, तो पहला कारण तो ये हो गया। दूसरा कारण क्या है, क्षतिपूर्ति की व्यवस्था। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत पीड़ित उपभोक्ता को उचित क्षतिपूर्ति दिलाने की व्यवस्था की जाती थी। तीसरा यह है उपभोक्ता संरक्षण परिषद का उसमें गठन हुआ, जिसमें हम अपनी बात रख सकते हैं। और चौथा कि उपभोक्ताओं की शिकायतों के निवारण की व्यवस्था की गई, यानी कि जो अगर कोई सामान हमने खरीदा और हम उससे संतुष्ट नहीं हैं तो हम उसकी शिकायत किसके पास करें, तो उसके लिए आयोगों का राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय आयोग और राज्य और जिले स्तर पर भी अर्ध न्यायिक तंत्र का विकसित किया गया। ठीक है, उसके उनके निवारण की व्यवस्था की गई, जो हमारी शिकायतें हैं उन शिकायतों को निवारण करने की व्यवस्था की गई। तो आप अगर यहाँ तक लिखते हैं तो ये दीर्घ उत्तरीय में आ गया, और आप जैसे उसमें बताया सर सिर्फ दो लिखेंगे तो आपका लघु उत्तरीय में आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, प्राथमिक उपचार के आ, से क्या अभिप्राय है। अगर इतना ही आता है तो ये आपका शॉर्ट आंसर हो गया, समझ रहे हैं, इतना ही आ, का लिखते हैं आप तो ये आपका शॉर्ट आंसर हो गया। अगर इसमें ये भी जुड़ गया इसके मुख्य उद्देश्य क्या है, तो पहले आप देखते हैं, हम ये देख लेते हैं कि किसी आकस्मिक घटना या किसी रोग से पीड़ित व्यक्ति को डॉक्टर के पास, डॉक्टर के आने जाने से पूर्व, यानी डॉक्टर के पास ले जाने से पूर्व या अस्पताल ले जाने से पहले रोगी को दिए जाने उपचार वाले उपचार को हम क्या कहते हैं, प्राथमिक उपचार कहते हैं। यानी किसी पे कोई छोटी मोटी चोट लग गई और जो हॉस्पिटल है वो काफ़ी दूर है, तो उस पर जो पहला हम ट्रीटमेंट देते हैं कि उसका ब्लड रुक जाए, उसको उसको थोड़े से पानी वानी पिलाना या उसकी पट्टी वट्टी बांधना, वो क्या होगा, प्राथमिक उपचार कहलाएगा। तो यहाँ से अगर लघु उत्तरीय में आएगा तो आप यहीं तक लिखेंगे, ठीक है, इतना ही लिखेंगे। अगर अब इसके मुख्य उद्देश्य क्या है, प्राथमिक उपचार के मुख्य उद्देश्य क्या है, तो आप इनको नोट कर लेंगे। पहला उद्देश्य क्या है, जीवन संरक्षण का, ठीक है, प्राथमिक उपचार का पहला उद्देश्य है कि जो मरीज है, बीमार है या घायल जो व्यक्ति है उसके जीवन की रक्षा करना। ठीक है, दूसरा क्या है कि स्थिति को अधिक खराब होने से बचाना, यानी अगर उसके ब्लड शरीर से ब्लड बह रहा है तो पहला हमारा है कि उसके शरीर में वो ब्लड बहना बंद हो जाए और जिससे उसकी जान बच जाए। तीसरा है रोग मुक्त होने में सहायता प्रदान करना। तो ये हमारे क्या है, प्राथमिक उपचार के जो ये हैं, ये हमारे उद्देश्य हैं। आई होप कि आपने नोट कर लिया है और समझ भी लिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, समूह 77 या जी सेवेंटी सेवन, ठीक है, क्या है? आप इसमें एक क्वेश्चन और जोड़ लेंगे कि जी ट्वेंटी क्या है, आप इसके बारे में भी क्वेश्चन एक क्वेश्चन बना लेंगे। ये आपके लिए होमवर्क टाइप का क्वेश्चन हो सकता है कि जी ट्वेंटी क्या है, क्योंकि इसका जो एक सम्मेलन था वो हमारे देश में हुआ है, तो आप इसके बारे में भी आप एक क्वेश्चन बना लें कि जी ट्वेंटी क्या है। तो इसमें हमने जो महत्वपूर्ण प्रश्न ले रखा है कि समूह 77 क्या है, जी ट्वेंटी जी सेवेंटी सेवन क्या है, जी सेवेंटी सेवन के देशों ने नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक प्रणाली की क्या मांग मांग क्यों की? जो जी सेवेंटी सेवन के देश थे उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक प्रणाली की मांग क्यों की है? ठीक है, तो सबसे पहले हम देख लेंगे कि ये एक क्या था, जी सेवेंटी सेवन विकासशील देशों का एक संगठन था और इसकी जो स्थापना की गई थी उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी। ठीक है, तो आप इसको यहाँ से और यहाँ तक आप नोट कर लेंगे। अगर इतना आप नोट कर लेते हैं तो आप और इतने ही वहाँ लिखते हैं तो आप इस प्रश्न में हंड्रेड परसेंट मार्क्स अचीव करेंगे। ठीक है, तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं और ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि खुली बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी, कभी छुपी हुई बेरोजगारी आता है इसमें। ठीक है, खुली बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी के बीच भेद बताइए कि इनमें अंतर क्या है। ठीक है, तो आप एक साइड खुली बेरोजगारी लिख लेंगे, एक साइड प्रच्छन्न बेरोजगारी लिख लेंगे, ऐसे करके आप कॉलम बना देंगे। ठीक है, तो इधर लिखेंगे कि खुली बेरोजगारी वह है जहां यहाँ पे योग हो गया, आप इसको योग्य लिखेंगे। ठीक है, ये टाइपिंग मिस्टेक है, आप इसको योग्य लिखेंगे। योग्य और सक्षम व्यक्ति को कार्य करने की इच्छा के बावजूद काम नहीं मिलता है, यानी आदमी की क्वालिफिकेशन पूरी है, उस कार्य को करने में सक्षम है, लेकिन उसको उसके बावजूद काम नहीं मिल रहा है, तो उसको खुली बेरोजगारी कहेंगे। प्रच्छन्न बेरोजगारी वह है जहां लोग प्रत्यक्ष रूप से काम में लगे दिखाई देते हैं, परंतु उन्हें पूर्ण रूप से रोजगार प्राप्त नहीं होता है तथा उनमें से कुछ लोगों के काम से हट जाने के हट जाने के बाद भी उत्पादन प्रभावित नहीं होता है। यानी किसी काम में सिर्फ बाय the way चार लोगों की आवश्यकता है, लेकिन वहाँ छह लोग काम कर रहे हैं, तो जो ये दो लोग हैं इनकी ये क्या है, प्रच्छन्न बेरोजगारी है। ठीक है, यहाँ लग पता ये लगता तो है कि सबको काम मिल रखा है, लेकिन एक्चुअल में सबको काम नहीं मिल रखा होता। इसमें नंबर टू है, इसके अंतर्गत काम करने की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को काम उपलब्ध नहीं होता। इसके अंतर्गत किसी काम में लगे ए, काम में लोग आवश्यकता से अधिक संख्या में लगे होते हैं। ठीक है, जिसमें बताया ना चार की जरूरत है, छः लगे हैं। नंबर तीन है, इस प्रकार की बेरोजगारी औद्योगिक क्षेत्र में अधिक पाई जाती है। प्रच्छन्न बेरोजगारी कृषि क्षेत्र में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। यानी अगर दो ही आदमी की ज़रूरत है तो वहाँ चार या छः आदमी काम कर रहे हैं। समझ रहे? चौथा है, इस प्रकार के बेरोजगार लोगों की गणना स्पष्ट रूप से की जा सकती है। इस प्रकार के लोगों की गणना स्पष्ट रूप से नहीं की जा सकती। अब पता ही नहीं है कि भाई कितने आदमी की वाकई में ज़रूरत है, तो आप यहाँ तक नोट कर लीजिए। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम एट देख लेते हैं। रेशम मार्ग से आप क्या समझते हैं? यानी कभी कभी ये सिल्क रूट आता है, इसका मतलब समझ रहे हैं, कई बार क्वेश्चन सिल्क रूट लिखा रहा है कि सिल्क रूट से आप क्या समझते हैं, चाहे सिल्क रूट आए या रेशम मार्ग आए, आंसर यही होगा। आप यहाँ से रेशम मार्ग यहाँ से यहाँ तक आप नोट कर लेंगे। ठीक है, तो ये रेशम मार्ग का सटीक आंसर हो गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम नौ देख लेते हैं। भूस्खलन के लिए उत्तरदायी प्राकृतिक तथा मानव जनित कारकों का उल्लेख कीजिए। यानी जो भूस्खलन होता है उसके कौन-कौन कारक हैं, क्या सिर्फ प्राकृतिक कारक हैं या कुछ मानव जनित कारक भी हैं? तो सबसे पहले हम भूस्खलन का अर्थ लिख लेंगे कि जो लैंडस्लाइड है वो आखिर होती क्या है। तो लैंडस्लाइड एक भूवैज्ञानिक वैज्ञानिक घटना है। धरातलीय हलचलों जैसे पत्थर खिसकना, गिरना, पथरीली मिट्टी का बहाव इत्यादि इसके अंतर्गत आते हैं। तो यानी हम अगर सिर्फ यह है कि भूस्खलन का क्या अर्थ है तो आप यहाँ तक लिखेंगे। ठीक है, अगर बाय the way एक नंबर के प्रश्न में आए, अति लघु उत्तरीय में आए कि भूस्खलन क्या है, तो आप यहाँ से और यहाँ तक लिखेंगे। ठीक है, लेकिन ये आज हम लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय कर रहे हैं तो आप इसमें पूरे लिखेंगे कि इसके जो कारक हैं उनका भी उल्लेख कीजिए। चलिए भूस्खलन के पहले हम क्या करते हैं, कारक देख लेते हैं, और इसमें दो प्रकार के कारक हैं, नंबर एक प्राकृतिक कारक और नंबर दो मानवजनित कारक। तो हम पहले प्राकृतिक कारक देख लेते हैं। तो भूस्खलन को प्रभावित करने वाले प्रमुख प्राकृतिक कारक, कारकों में पृथ्वी को आंतरिक और बाह्य शक्तियों का महत्वपूर्ण योगदान रहता है। यानी जो भूस्खलन होता है उसमें पृथ्वी की दोनों प्रकार की शक्तियां, जो बाह्य शक्तियां हैं और आंतरिक शक्तियां हैं, वो दोनों ही भूस्खलन ले आती हैं। तो पहली, पहली जो शक्ति काम करती है, जो प्राकृतिक कारक है, वो भूकंपीय गतिविधियां, यानी भूकंप आ गया तो पहाड़ टूटना शुरू हो जाते हैं। दूसरा, वर्षा की तीव्रता, सबसे ज़्यादा भूस्खलन वर्षा के कारण होता है। रासायनिक एवं भौतिक अपक्षयों के कारण, ढाल युक्त कमजोर चट्टानों के कारण और अपरदित चट्टानों के कारण। ठीक है, तो ये इन कारणों से ये प्राकृतिक कारण है। अगर क्वेश्चन आ रखा है कि भू भूस्खलन के प्राकृतिक कारणों को का उल्लेख कीजिए, तो आप इनको लिखेंगे और इनके बारे में कम से कम दो दो लाइनें आप लिखते रहेंगे, ठीक है। और अदरवाइज आप अगर सिर्फ लघु उत्तरीय में आ रखा तो आप हेडिंग हेडिंग लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम मानव जो जनित कारक हैं कि उनके कारण भूस्खलन कैसे होता है, तो मानवीय कारक भी हैं कि जो हमने वनों का विनाश कर दिया है, अवैधानिक निर्माण कर दिए, बड़े बड़े निर्माण कर दिए हैं, अस्थिर ढालों पर मकान बना दिए, बिल्कुल ढालें बिल्कुल 90 डिग्री पे हैं, उन पर हमने मकान या अन्य उपयोग कर दिए हैं, अव्यवस्थित जल निकासी और अनियंत्रित खनन, हमने पहाड़ों को हमने खोद खोद के अंदर तक कर दिया है, तो उसके कारण भी भूस्खलन हो जाते हैं। तो अगर आप यहाँ तक आपने आई होप के नोट कर लिया है और भूस्खलन के जो मानव जनित कारक और प्राकृतिक कारकों को आपने समझ लिया है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम टेन देख लेते हैं। स्टूडेंट, इससे पहले हम क्वेश्चन नंबर टेन देखें। अगर आपने क्वेश्चन नंबर नाइन अच्छे से नोट कर लिए हैं, समझ भी लिए हैं और अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और लाइक तो फटाफट कर लें, जिससे कि मुझे पता लग जाए कि आपने यहाँ तक देख लिया है, ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं कि विश्व व्यापार संगठन क्या है। यानी कई बार, पहले मैं शॉर्ट आंसर की बात कर लेता हूँ, कई बार क्वेश्चन आता है कि डब्ल्यू टी ओ की फुल फॉर्म लिखिए, तो W T O world trade organisation या हिंदी में विश्व व्यापार संगठन। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो डब्ल्यू टी ओ की स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को हुई थी। किस समझौते के तहत या पहले डब्ल्यू टी ओ को किस नाम से जाना जाता था? तो डब्ल्यू टी ओ को पहले जी ए टी टी नाम से जाना जाता, अभी इसमें भी उसका जिक्र आएगा, गैट नाम से जाना जाता था। तो ये दो तीन प्रश्न आपके हो गए हैं, यानी विकल्प में आते हैं कि डब्ल्यू टी ओ को पहले किस नाम से जाना जाता था, तो आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। ये डब्ल्यू टी ओ के की स्थापना कब हुई, तो विकल्प में आ सकता है कि उन्नीस सौ चौरानबे, पिचानबे, छियानबे, सतानवे, अठानवे, तो आपको सही विकल्प उन्नीस सौ पचानवे आपको वहाँ लिख देना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे हम इस प्रश्न को देख लेते हैं कि विश्व व्यापार संगठन क्या है। पहले आपको इसका अर्थ बताना है, कब और क्यों स्थापित किया गया, तो कब क्या ये स्थापित किया गया और क्यों स्थापित किया गया, तो इसको हम देखेंगे। इसका जो संगठन में लगभग अभी एक सौ चौंसठ देश हैं। इसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। और तेईस में पर्यवेक्षक देश भी हैं। और जैसे मैंने पहले बता दिया, ये गैट के स्थान पर इसने लिया, ठीक है। तो आप पहले इसको यहाँ से यहाँ तक नोट कर लीजिए, ठीक है। और उसके बाद आप हुए टैरिफ तक नोट करेंगे और उसके बाद आप पहले यहाँ तक से यहाँ तक भी नोट कर लेंगे। जैसे मैंने बताया था ना कि 1948 में जो गैट समझौता था उसकी जगह इसने लिया और ये अर्थव्यवस्था के लिए दुनिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। ठीक है, तो आपकी डब्ल्यू टी ओ वाला क्वेश्चन आप अगर अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको वो बहुविकल्पीय में भी आ जाएगा, अति लघु उत्तरीय में भी आ जाएगा, लघु उत्तरीय में भी आ जाएगा और दीर्घ उत्तरीय में भी आ जाएगा। ठीक है, यानी ये चारों में ये प्रश्न आ सकता है, यानी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। भारत में जनसंचार प्रणाली के माध्यमों का वर्णन कीजिए। ठीक है, अगर ये एक नंबर में आता है तो आप क्या करेंगे कि भारत में जनसंचार के माध्यम हैं, ये दो बार टाइप हो गया है, तो आप यहाँ लिखेंगे भारत में जनसंचार के माध्यम हैं, तो नंबर एक आकाशवाणी, नंबर दो दूरदर्शन, नंबर तीन समाचार पत्र पत्रिकाएँ और नंबर चार चलचित्र। ठीक है, तो एक नंबर में अगर एक नंबर में आता तो आप सिर्फ इतना लिखेंगे। ठीक है, अगर लघुत्तरीय में आता है तो आप इन हेडिंगों को डालेंगे और थोड़ा थोड़ा लिखेंगे उनके बारे में, और दीर्घ उत्तरीय आता है तो आप पूरा पूरा लिखेंगे। तो हमारे पास जो भारत में जो जनसंचार के माध्यम हैं वो चार माध्यम हैं। नंबर एक सबसे बड़ा माध्यम रेडियो आकाशवाणी। ठीक है, इसको भारत में आकाशवाणी बहुजन सुखाय के लक्ष्य पर ध्यान रखते, ध्यान केंद्रित करते हुए कार्य करती है। आकाशवाणी यानी ऑल इंडिया रेडियो। ठीक है, तो पहला माध्यम ये हो गया, दूसरा माध्यम दूरदर्शन हो गया, तीसरा माध्यम समाचार पत्र पत्रिकाएं हो गया और चौथा माध्यम क्या हो गया, चलचित्र हो गया। तो आप यहाँ तक लिख लेंगे। ठीक है, यहाँ तक लिख लेंगे तो आपका ये दीर्घ उत्तर प्रश्न भी कंप्लीट हो गया। ठीक है, आप यहाँ से शुरू करिए पहले और यहाँ तक लिखिए। ठीक है, दूरदर्शन तक आप नोट कर लें, वीडियो को पॉज करें, नोट करें, उसके बाद थर्ड और फोर्थ वाला भी आप नोट कर लें। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर हम ट्वेल्व देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, नवीकरण योग्य संसाधन तथा अनवीकरण योग्य संसाधन से आप क्या समझते हैं? ठीक, उदाहरण सहित समझाइए। तो पहले आप नवीकरण योग्य संसाधन क्या है, तो वे संसाधन जिनके भंडार में प्राकृतिक परिस्थितियों प्रकृतियों द्वारा पुनर्स्थापन होता रहता है, नवीकरण योग्य संसाधन कहलाते हैं। यानी जो कभी भी खत्म नहीं होते। सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोगैस, जल विद्युत, जैव संसाधन, ये सब क्या है, नवीकरण योग्य संसाधन है। यानी ये अपना आप रिचार्ज होते रहते हैं। सूरज कभी भी ये वाले ऊर्जा कभी भी खत्म नहीं होने वाली है। ठीक है, और दूसरा जो अनवीकरण योग्य संसाधन है, वे संसाधन जिनके भंडार प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा पुनर्स्थापित नहीं हो सकते हैं, पुनर्स्थापन नहीं हो सकता है और मानवीय क्रियाओं द्वारा वो समाप्त हो जाते हैं, वो क्या कहते हैं, अनवीकरण योग्य संसाधन कहलाते हैं। जैसे कोयला एक बार हमने खदान से निकाला, जलाया, उसके बाद वो खत्म हो गया। ये जो पेट्रोलियम है, प्राकृतिक गैस है, एक बार हमने खदान से निकाला, जलाया, उसके बाद वो हमेशा के लिए ख़त्म हो गया, यानी दोबारा रिचार्ज नहीं हो सका, रिन्यूएबल नहीं हो सकता है। ठीक है, तो ये आपने ये समझ लिया है, ये प्रश्न भी समझ लिया। ये क्वेश्चन, ये प्रश्न एक नंबर में भी आता है और लघु उत्तरीय में भी आता है।
चलिए क्वेश्चन नंबर हम थर्टीन देख लेते हैं। क्वेश्चन थर्टीन है, उन्नीसवीं सदी के यूरोप में कुछ उद्योगपति मशीनों के बजाय हाथ से काम करने वाले श्रमिकों को प्राथमिकता क्यों देते थे? यानी यद्यपि वहाँ औद्योगिक क्रांति हो चुकी थी, स्टार्ट हो चुकी थी, लेकिन फिर भी कुछ उद्योगपति हाथ से काम कराने वाले श्रमिकों को प्राथमिकता देते थे। ठीक है, तो मैं आप थोड़े से हाँ अब आपको अच्छे से विजुअल हो रहा होगा, तो आप उसमें भी कारण लिखेंगे, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन और नंबर चार। ठीक है, उस उस समय क्या था, कुछ जो उद्योगपति थे वो मशीनों को नहीं खरीद सकते थे क्योंकि मशीनें बहुत मूल्यवान थी। दूसरी बात, श्रमिक बहुत सस्ते में मिल जा रहे थे, ठीक है, और वो बहुत उत्तम डिजाइन बना लेते थे। उस समय जो मशीनें थी बहुत अच्छी नहीं थी। कुछ उद्योगपति और पूंजीपति हाथ से बुने हुए वस्त्रों को पारंपरिक रिवाज मानते थे। ठीक है, और चौथा, मशीनों द्वारा बहुत अच्छा तंतु इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था। तो ये कारण है, तो आप यहाँ तक नोट कर लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर हम फोर्टीन देख लेते हैं। ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और लगभग हर साल या हर दूसरे साल आ रहा है। ठीक है, तो आप इसको देख लेंगे कि मुद्रण संस्कृति से, मुद्रण संस्कृति ने भारत में राष्ट्रवाद के विकास में क्या योगदान दिया। ठीक है, तो आप नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार करके लिखेंगे। नंबर एक, अंग्रेज, अंग्रेजी काल में भारतीय लेखकों ने ऐसी पुस्तकों की रचना की जो राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत है, जैसे बंकिम चंद्र चटर्जी का आनंद मठ में उन्होंने वंदे मातरम गीत लिखा, जो हमारे देश का राष्ट्रीय गीत है वो लिखा और वो देश के कोने कोने में ये गूंजने लगा ये गीत। ठीक है, जिसने एक राष्ट्रवाद की भावना का लोगों में राष्ट्रवाद जगाया और स्वतंत्रता के प्रति लोगों की आस्था और बढ़ी, स्वतंत्रता को जो भूख है वो और बढ़ी और जगह जगह आंदोलन होने लगे। ठीक है, जो समाचार पत्र पत्रिकाएं हैं उनमें भी राष्ट्रीय आंदोलन का उचित वातावरण तैयार किया। जो उस समय के जो समाचार पत्र थे, स्पेशली अमृत बाजार पत्रिका, मराठा, हिंदी, बॉम्बे आदि जो समाचार पत्र थे वो देश प्रेम के लेखों से ओतप्रोत रहते थे और इन लेखों ने भारतीयों के मन में राष्ट्रीय की ज्योति जलाई। ठीक है, तो आप यहाँ तक नोट कर लेंगे। ये आप इसको वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कह सकते हैं। ठीक है, वैसे जितने भी हमने प्रश्न ले रखे हैं, लगभग थर्टी प्रश्न ले रखे हैं, वो सारे ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन उनमें भी से अगर एक या दो चुनने हैं तो ये इसको हम कह सकते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देख लेते हैं। ब्रेटन वुड्स समझौते का क्या अभिप्राय है? ब्रेटन वुड्स बहुत इंपॉर्टेंट समझौता था, उससे ही विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, यानी कई बार शॉर्ट नोट में आ सकता है कि आईएमएफ की फुल फॉर्म लिखिए। ठीक है, ये भी आ सकता है। अगर आप, मैंने हिंदी में तो बता दिया अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, आप आईएमएफ की फुल फॉर्म कमेंट सेक्शन में बताएंगे, जिससे मुझे पता लगे कि आप क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक आप पहुंच चुके हैं और आपने यहाँ तक आपने समझ लिया है और आपने नोट भी कर लिया है। तो आप इस प्रश्न को पहले यहाँ से और यहाँ तक नोट करें, उसके बाद आप इसको यहाँ तक नोट करें तो ये कंप्लीट हो जाएगा। मैंने जैसे बताया ना कि आईएमएफ और विश्व बैंक की स्थापना इसी समझौते से हुई थी। ठीक है, तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर 16 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, सुनामी क्या है? अगर एक नंबर में आए तो आप यहाँ तक लिखेंगे, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे। ठीक है कि सुनामी क्या है, तो पहले इसका देख लेते हैं हम। सुनामी जापानी मूल का एक शब्द है जो सु तथा नामी के संयोग से बना है। सु का अर्थ बंदरगाह, नामी का अर्थ लहरें होता है, अथवा सुन-, सुनामी बंदरगाह की ओर प्रवाहित होने वाली समुद्री लहरें। तो इतना, इतना क्या है, सुनामी का अर्थ हो गया। अब इसके उत्पन्न होने के प्रमुख कारण क्या है, तो इसके सुनामी के प्रमुख कारण ये हैं कि पहला कारण है कि समुद्र की आंतरिक उथल-पुथल, आप इसके बारे में लिखेंगे। जो आंतरिक समुद्र के अंदर जो टेक्टोनिक प्लेटें हैं वो हिलती रहती हैं, जिससे क्या होते हैं, समुद्र में हलचल मिल, बनती है और लहरें बन जाती हैं। दूसरा भूकंप, समुद्र के अंदर जो भूकंप आता है उससे भी सुनामी हो जाती है। तो पहले आप यहाँ तक नोट करेंगे, फिर यहाँ से यहाँ तक नोट करिए। ठीक है, फिर तीसरा कारण है ज्वालामुखी विस्फोट, चौथा भूस्खलन और पांचवा धूमकेतु या क्षुद्र ग्रह। ठीक है, तो यहाँ तक आप नोट कर लेंगे तो आपका ये क्वेश्चन नंबर 16 भी कंप्लीट हो गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 17, टिप्पणी कि राष्ट्रीय सूचना केंद्र एनआईसी या एमेच्योर हैम रेडियो क्या है। ठीक है, कई बार ये टिप्पणी में आते हैं और कई बार प्रश्न बन जाता है कि राष्ट्रीय सूचना केंद्र क्या है, तो आप इसके बारे में भी लिखेंगे। तो हाँ, अब आपकी स्क्रीन पे पूरा का पूरा क्वेश्चन विजुअल हो रहा है। आप यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे कि जो एनआईसी की स्थापना 1976 में की गई थी और तब से ये लगातार देश के जो डिजिटल चीज़ों को मजबूत करने का या पारदर्शी जो शासन है उसको मजबूत करने का कार्य कर रहा है। तो आप यहाँ से यहाँ तक नोट कर लेंगे। उसके बाद आप हैम रेडियो को भी या एमेच्योर रेडियो को भी नोट करेंगे, यहाँ से यहाँ तक आप नोट कर लीजिए। ठीक है, चलिए हम क्वेश्चन नंबर 18 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है, 19वीं सदी में भारतीय गरीब जनता पर मुद्रण संस्कृति का क्या प्रभाव पड़ा। इससे पहले भी हमने मुद्रण संस्कृति के बारे में देख लिया था। क्या देखा था कि राष्ट्रवाद पे क्या प्रभाव पड़ा। तो इसमें हमारे तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन कि राष्ट्रवाद पे क्या प्रभाव पड़ा, नंबर दो मुद्रण संस्कृति का गरीब जनता पे क्या प्रभाव पड़ा, नंबर तीन महिलाओं पे क्या प्रभाव पड़ा। दो क्वेश्चन तो मैंने इस वीडियो में कवर कर दिए हैं, तीसरा क्वेश्चन आप स्वयं करेंगे। ठीक है, अगर नहीं आएगा तो आप कमेंट में बताएंगे तो उस पर एक नया वीडियो ले आएंगे। ठीक है, तो आप इन दोनों को अच्छे से समझ लेंगे। तो गरीब जनता पे क्या प्रभाव पड़ा, पहली बात जो गरीब जनता थी उसको छापेखाना में काम मिलने लग गया। अब उसको भी जो सस्ते समाचार पत्र थे, यानी बहुत समा-, अ, जो छापे खाने लग गए थे तो उससे जो सस्ते में अखबार मिलने लग गए थे। उनको अपनी जो भाषा में अखबार मिलने लग गए तो उनमें भी राष्ट्रवादी भावना का प्रचार प्रसार होने लग गया। ठीक है, और जो चौथा और इम्पोर्टेंट प्रभाव पड़ा कि मुद्रण संस्कृति के माध्यम से जो देश में गरीबों के प्रति, जो गरीबों में जो व्याप्त मद्यपान, अशिक्षा और जो अन्य सामाजिक बुराइयाँ थी, उनके विरुद्ध भी अभियान छेड़ा गया। तो ये आप लिख देंगे गरीब जनता पे क्या प्रभाव पड़ा। राष्ट्रवाद के बारे में हमने ऊपर डिस्कस कर लिया और महिलाओं के प्रभाव के बारे में आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपने वो प्रश्न कर दिया है या नहीं किया। नहीं किया तो मैं उसके, उस पर भी एक और वीडियो बनाएंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 19 और बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न। सेवनटीन एटी नाइन में हुई फ्रांस की क्रांति के परिणामों का वर्णन कीजिए। कई बार आता है कि फ्रांस की क्रांति जो सेवनटीन एटी नाइन में हुई थी उसका विश्व इतिहास पे क्या प्रभाव पड़ा, यानी ये प्रश्न कई तरीके से पूछा गया है। ठीक है, और लगभग हर साल या हर दूसरे साल आ रहा है। अगर ये एक नंबर में आता है, एक नंबर में क्या आ सकता है कि फ्रांस की क्रांति कब हुई, विकल्प में भी आ सकता है कि फ्रांस की क्रांति हुई और आपके पास विकल्प आ सकते हैं seventeen eighty eight, seventeen eighty nine, seventeen ninety, seventeen ninety one. ठीक है, तो आपके लिए जो राइट आंसर है सेवनटीन एटी नाइन में फ्रांस की क्रांति हुई थी। अब अगर ये एक नंबर में आता है कि फ्रांस की क्रांति के परिणाम क्या-क्या हुई, तो आप इसमें सिर्फ हेडिंग लिखेंगे, सिर्फ तीन ही हेडिंग आपके लिए पर्याप्त होगी एक नंबर के लिए। ठीक है, कि सामंतशाही का अंत हो गया, धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना हुई, सामाजिक समानता एवं राष्ट्रीय बंधुत्व की भावना का विकास हुआ। ठीक है, तो आप इतना लिखेंगे तो आप एक नंबर के जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न इसमें बन गया है। अगर लघु उत्तरीय प्रश्न है तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ से और यहाँ तक नोट करेंगे, पूरा का पूरा आप इसको लिखेंगे। समझ रहे हैं कि सामंतशाही का अंत हुआ, इसको हेडिंग बनाएंगे और उसमें ये लिखेंगे धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना हुई, फिर उसके बारे में लिखेंगे। नंबर तीन, सामाजिक समानता और राष्ट्रीय बंधुत्व की भावना का विकास हुआ और फिर उसके बारे में भी लिखेंगे। यानी लघु उत्तरीय में आप इतने लिख, इतना लिखेंगे तो पर्याप्त है। अगर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आया तो तब आप इन तीनों के अलावा दो और लिखेंगे कि राष्ट्रीय की भावना का विकास हुआ, चौथा, और पांचवा लोकप्रिय संपूर्णता के सिद्धांत का प्रतिपादन हुआ। अगर आप यहाँ तक लिख देते हैं तो आपका ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी कंप्लीट हो गया। यानी इस प्रश्न में आपके विकल्प कंप्लीट हो गए, आपके लघु उत्तरीय कंप्लीट हो गए, आपके सॉरी अति लघु उत्तरीय कंप्लीट हो गए, लघु उत्तरीय कंप्लीट हो गए और दीर्घ उत्तरीय कंप्लीट हो गए। यानी एक प्रश्न में आपके चार प्रश्न हो गए हैं। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर हम ट्वेंटी देख लेते हैं।
क्वेश्चन ट्वेंटी है, रिंडरपेस्ट क्या है? इतना ही क्वेश्चन आएगा तो आपको यहाँ तक लिखना है, ठीक है। अगर एक नंबर में आता है कि रिंडरपेस्ट क्या है तो आपके लिए इतना पर्याप्त है कि रिंडरपेस्ट क्या है। एक रिंडरपेस्ट मवेशी प्लेग की तेजी से फैलने वाली विनाशकारी बीमारी थी। इस बीमारी ने अफ्रीकी अफ्रीकियों के जो 90 परसेंट मवेशियों को मौत की नींद सुला दिया था। तो ये रिंडरपेस्ट था। इसके पशुओं पे क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है, तो रिंडरपेस्ट का पशुओं पे क्या प्रभाव पड़ा या वहाँ के लोगों पे क्या प्रभाव पड़ा, तो आप इसको भी पूरा लिखेंगे, ठीक है, कि उससे क्या होगा कि उनके जो मवेशी मर गए, जो जैसे इसमें बताया कि 90 परसेंट मर गए, तो 90 परसेंट मर गए तो उनकी तो आजीविका ही खत्म हो गई, ठीक है। उससे क्या हुआ, औपनिवेशिक जो सरकार है यानी जो अंग्रेज सरकार थे उसने अफ्रीकी लोगों को श्रम बाजार में काम करने को मजबूर कर दिया था। पहले वो अपनी आजीविका के लिए पशुओं का पालन करते थे, अब वो श्रम बाजार में काम, ए, काम करने को मजबूर कर दिया गया। जो उनके बचे खुचे पशु थे उनको भी उन्होंने अपने कब्जे में ले लिया और इस प्रकार से जो पूरा अफ्रीका क्या होगा, उनका गुलाम बन गया, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आप नोट कर लेंगे, ठीक है। आई होप कि आपने पूरे ट्वेंटी क्वेश्चन नोट कर लिए हैं स्टूडेंट, पूरे ट्वेंटी क्वेश्चन समझ में आ गए हैं। और अभी तक भी आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों से भी शेयर करें। क्वेश्चन ट्वेंटी वन है, कॉर्न लॉ समाप्त करने के बारे में ब्रिटिश सरकार का फैसला, इस कथन की व्याख्या कीजिए। एक नंबर में आ सकते हैं कि कॉर्न लॉ क्या है, ठीक है, ये कॉर्न लॉ आखिर क्या था। तो कॉर्न लॉ क्या था, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने 19वीं शताब्दी में जो कानून अपने भूस्वामियों के हितों की रक्षा करने के लिए पास किए उन्हें कॉर्न लॉ के नाम से जाने जाते। यानी इतना आप लिखेंगे तो ये एक नंबर का प्रश्न हो गया है, ठीक है। और लघु उत्तरीय में और दीर्घ उत्तरीय में आप यहाँ से और यहाँ तक पूरा, पहले आप यहाँ से यहाँ से लिखिए, यहाँ तक लिखिए, ठीक है, कि विवश होकर हटाना पड़ा। अब उसके महत्वपूर्ण प्रभाव क्या पड़े, तब आप यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे, समझ रहे हैं। तो आपका ये लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर 22 देख लेते हैं कि गिरमिटिया श्रमिक का अर्थ स्पष्ट कीजिए। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो इसका जो अर्थ क्या था कि जो यह एक प्रकार की बंधुआ मजदूरी थी जिसमें आदमी पर्टिकुलर जो मालिक था उस व्यक्ति को विशेष समय और धन के लिए अनुमोदित कर देता था और उसको दूसरे देशों में ले जाता था। जनरली ये पाँच साल का होता था, लेकिन इसमें से जो 90 परसेंट लोग थे वो हमेशा के लिए ही हो जाते थे, हमेशा के लिए बंधुआ मजदूर बन गए थे। तो आप पहले यहाँ से यहाँ तक नोट करेंगे और फिर यहाँ तक आप नोट करेंगे। ठीक है, तो आपका ये गिरमिटिया मजदूर भी कंप्लीट हो गया। यद्यपि मैंने जैसे बताया ना कि पाँच साल के लिए अनुबंधित होता था कि भाई तुमको पाँच साल में हम भारत वापस ले आते हैं, लेकिन वो कुछ कुछ तो आज उनकी कई पीढ़ियाँ उन्हीं देशों में हो चुकी हैं, अब वो वहीं के नागरिक हो चुके हैं, जैसे मॉरिशस वगैरह वगैरह के, ठीक है, त्रिनिदाद टोबैगो के वगैरह वहीं के नागरिक वो हो चुके हैं, लेकिन वो वापस नहीं आए। लेकिन उनके साथ अनुबंध होता था कि आपको हम पाँच साल में वापस ले आएंगे। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर हम ट्वेंटी थ्री देख लेते हैं। स्वर्णिम चतुर्भुज, ठीक, महाराजमार्ग से आप क्या समझते हैं? इसमें नक्शे में भी आता है। इसमें आप ये देखिए, जो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना थी वो क्या था कि दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और मुंबई, जो ये भारत सरकार की योजना थी कि जो देश के बड़े चार बड़े महानगर हैं उनको आपस में जोड़ना है। ठीक है, उन चार महानगरों को आपस में जोड़ना है। ठीक है, और इस परियोजना के अंतर्गत दो गलियारे प्रस्तावित थे, उत्तर दक्षिण गलियारा जो श्रीनगर से कन्याकुमारी को जोड़ता था, और द्वितीय क्या था, पूर्व पश्चिम गलियारा जो असम से पोरबंदर को जोड़ता था। इस महानगर राजमार्ग का जो उद्देश्य था मध्य दूरी और परिवहन के न्यूनतम करना, और यह राजमार्ग परियोजना भारत सरकार की जो एन एच ए आई के अधिकार क्षेत्र में आता था। ठीक है, तो आप यहाँ से यहाँ तक आप नोट कर लेंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम 24 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है, लोकतंत्र की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? तो लोकतंत्र की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? जनता द्वारा निर्वाचित लोगों का समूह, यानी यहाँ जनता वोट देती है, यहाँ चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष होता है, एक व्यक्ति एक ही वोट देता है, चाहे वो किसी भी धर्म, जाति, संप्रदाय का हो, किसी भी लिंग का हो या भाषा का हो, सिर्फ एक आदमी सिर्फ एक ही वोट दे सकता है। यहाँ लोकतंत्र में कानून का शासन होता है, यानी जो जनता है उसके साथ साथ जो शासित वर्ग है उनके लिए भी कुछ नियम कानून होंगे। ठीक है, तो यहाँ से आप यहाँ तक नोट कर लेंगे तो ये इसकी विशेषताएं हो गई। ठीक है, और जो पांचवी विशेषता है और महत्वपूर्ण विशेषता है कि यहाँ जो न्यायपालिका होती है वो स्वतंत्र होती है। तो अगर आप तीन करते हैं, तीन विशेषताएं लिखें तो ये लघुत्तरीय हो गया, और पूरी पांच विशेषताएं लिखें तो ये क्या हो गया, दीर्घ उत्तरीय हो गया। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, जर्मनी के एकीकरण के प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। स्टूडेंट, जर्मनी के साथ साथ आप इटली का भी लिखेंगे। ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा। ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा कि इटली की एकीकरण प्रक्रिया को भी आप नोट कर लें। अगर जर्मनी की एकीकरण के जो प्रक्रिया का वर्णन है अगर वो शॉर्ट नोट में आ गया है तो आप यहाँ से यहाँ तक नोट करेंगे। तीन काफ़ी हैं शॉर्ट नोट के लिए, ठीक है। अगर वो दीर्घ प्रश्न में आ रखा है, लॉन्ग आंसर आ रखा है, तो आप पहले यहाँ से और यहाँ तक नोट करिए। चार बिंदु आप नोट करें, आपकी स्क्रीन पे इसमें विजुअल है पूरे चार के चार बिंदु, आप इनको चारों को बिंदु को नोट करें, वीडियो को पॉज करके नोट करें और उसके बाद आप पांचवा बिंदु भी लिखें। अगर आप पूरे पांच बिंदु लिखते हैं तो आपका दीर्घ, अ, जो आंसर है, लॉन्ग आंसर है, वो भी कंप्लीट हो गया है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं। किसी उद्योग की आदर्श स्थिति के लिए उत्तरदायी तीन कारकों, यहाँ पे यानी सिर्फ तीन कारक लिखे हैं, यानी मैंने कारक चार दे रखे हैं लेकिन आपको तीन ही लिखने हैं। यानी अगर लघु, लघु उत्तरीय में आ रखा है तो तीन कारक लिखने हैं आपको, और दीर्घ उत्तरीय में आ रखा है तो पूरे चार के चार कारक लिखने हैं, समझ रहे? तो पहला कारक है कि कच्चे माल की उपलब्धता, यानी कोई भी उद्योग कहाँ पे क्यों होगा, यानी जैसे लौह इस्पात उद्योग प्रायद्वीपीय भारत में ही क्यों लगे, तो वहाँ पे क्योंकि वहाँ पे कच्चा माल है, तो कच्चे माल की उपलब्धता पहला कारक। दूसरा शक्ति के विभिन्न संसाधन, ठीक है, वहाँ पे जो उन उद्योगों को चलाने के लिए बिजली इत्यादि की जरूरत पड़े तो उसके संसाधन होने चाहिए। नंबर तीन, वहाँ पे जो सस्ते श्रमिक हैं उनकी उपलब्धता भी होनी चाहिए, तब जाके कोई भी उद्योग लगेगा। यानी आप अगर लघु उत्तरीय में आ रहा है तो आप सिर्फ तीन कारक लिखेंगे, यानी यहाँ से शुरू कीजिए आप, यहाँ से उत्तर से शुरू कीजिए और यहाँ तक, ठीक है। इसको आप वीडियो को पॉज कीजिए और इन तीन कारकों को आप नोट कीजिए। अगर दीर्घ उत्तरीय में आ रखा है तो आप चौथा भी लिखेंगे, संचार एवं परिवहन के सं-, के साधनों की सुलभता, यानी यहाँ तक लिख लेंगे तो आपका ये दीर्घ उत्तरीय में भी हो गया है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर हम 27 देख लेते हैं। औद्योगिक क्रांति के कारण, यानी जो औद्योगिक क्रांति हुई उसके पीछे क्या कारण थे, आखिर वो क्रांति क्यों हुई? तो पहला कोयले और लोहे की प्राप्ति, नंबर दो पूंजी की उपलब्धता, नंबर तीन उपनिवेशों की स्थापना, यानी जो इंग्लैंड के आसपास के जो क्षेत्र थे वहाँ पे उनको लोहा और कोयला मिल गया था निकट, जिससे कि, अ, जिसमें, जिससे मशीनों और उद्योगों के विकास में सुगमता होगी। पूंजी उपलब्धता, यानी उन्होंने पूरी दुनिया में उपनिवेश बना लिए थे, वहाँ से उन्होंने खूब पैसा कमाया तो वहाँ के पूंजीपतियों ने उद्योग लगाने की उत्सुकता दिखाई। तीसरा उपनिवेश की स्थापना, इंग्लैंड, फ्रांस, स्पेन और हॉलैंड ने लगभग पूरी दुनिया में, अ, अ, उपनिवेश स्थापित कर लिए थे, जहाँ से उनको कच्चा माल मिलता था, ठीक है, तो ये भी एक बड़ा कारण था। चौथा और पांचवा सस्ते मजदूर, अब पूरी दुनिया में उनके उपनिवेश थे, ठीक है, तो उनको सस्ता मजदूर आसानी से मिल जाता था। और पांचवा वैज्ञानिक प्रगति, कि यूरोप में नए नए आविष्कार तथा खोज होने लगी, नई, नई मशीनें, वैज्ञानिक विधियों तथा सुधारी हुई तकनीकी उद्योग से कृषि, परिवहन तथा व्यापार के क्षेत्र में क्रांति उत्पन्न कर दी। यानी आप यहाँ तक कर लेते हैं तो आपका ये क्या हो गया, दीर्घ उत्तरीय हो गया। और तीन या चार करते हैं तो लघु उत्तरीय, यानी पहले आप यहाँ से यहाँ तक नोट कर लिए तो ये लघु उत्तरीय, और पूरे पांच के पांच लिखेंगे आप तो दीर्घ उत्तरीय हो गया, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 28, यानी यहाँ तक लिखेंगे तो आप दीर्घ दीर्घ उत्तरीय हो गया ये। क्वेश्चन नंबर 28, औद्योगिक विकास से शहरों पे क्या प्रभाव पड़ा, यानी जो शहर थे उन पे क्या प्रभाव पड़ा। तो आप यहाँ से यहाँ तक नोट कर लें, ठीक है, कि जो औद्योगिक क्रांति से पूर्व संसार के अधिकांश जनता गाँव में रहती थी और कृषि पे थी, ठीक है, और वो लगभग सारी आवश्यकताएं, अपनी आवश्यकताएं वो पूरी कर लेती थी, गांव में ही पूरी कर लेती। लेकिन तो औद्योगिक विकास तथा क्रांति ने स्थितियों को पूरी तरह से बदल दिया और उसे नगरों पे ये प्रभाव पड़ा, ठीक है। तो आप इनको लिख लेंगे, तो यहाँ तक लिख लेंगे कि अब नगर आर्थिक जीवन के केंद्र बन गए थे, नगरों में जनसंख्या का जमघट लग गया था और सफाई इत्यादि की समस्या होने शुरू हो गई थी और नगर प्रदूषित भी हो गए थे। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 29 देख लेते हैं। गिरमिटिया वाला हमने एक प्रश्न पहले भी देख लिया, ठीक है। अब इसमें क्या है कि गिरमिटिया श्रमिकों को विश्व के किन किन देशों में भेजा गया। एक लघु उत्तरीय में यहाँ तक आ सकता है या अति लघु उत्तरीय में यहाँ तक आ सकता है। तो इनको कहाँ भेजा गया? भेजा गया कैरेबियन द्वीप समूह, स्पेशली ट्रिनिडाड, गुयाना और सूरीनाम में भेजा गया। मॉरिशस और फिजी में भी भेजा गया। जो तमिल मजदूर थे उनको सिलोन, मलाया में गिरमिटिया मजदूर भेजे गए और कुछ जो गिरमिटिया मजदूर थे वो असम के चाय बागानों के लिए भी भर्ती किए जाते थे। तो ये कहाँ कहाँ भेजे गए? तो ये यहाँ यहाँ भेजे गए। इनकी प्रमुख समस्याएं क्या थी? तो पहले आप यहाँ से यहाँ तक नोट कर लें, ठीक है, उसके बाद हम इनकी समस्याएं देखते हैं। तो इनकी समस्याएं क्या थी? इनको केवल जीवित रहने लायक भोजन और वस्त्र मिलते थे। इनको जो शिक्षा, मनोरंजन संबंधी जो मूलभूत आवश्यकताएं थी, जरूरतें थी, उनसे वंचित रखा जाता था। श्रमिकों की स्थितियाँ बहुत खराब थी और मजदूरी बेहद कम थी। इन मजदूरों से 12 से 18 घंटे तक कमर तोड़ मेहनत कराई जाती थी और इस प्रकार की जो 12 से 18 घंटे ये जो अमानवीय स्थितियाँ थी, इससे ये क्या होते थे, काम करते करते हर साल ये लाखों में मर जाते थे, ठीक है। तो आप यहाँ से यहाँ तक नोट कर लें, वीडियो को पॉज कीजिए और यहाँ से यहाँ तक नोट कर लीजिए। चलिए आज की वीडियो का हमारा अंतिम प्रश्न है कि लोकतंत्र किस तरह उत्तरदायी तथा वैध सरकार का गठन करता है, समझाइए। तो आपको ये तीन लिखने हैं, समझ रहे हैं कि लोकतंत्र सरकार जनता के प्रति उत्तरदायी तो जवाबदेह होती है, लोकतंत्र सरकार वैध होती है और लोकतंत्र में जिम्मेदार सरकार होती है। आप यहाँ तक नोट कर लेंगे, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक नोट कर लेंगे तो ये प्रश्न भी आपका कंप्लीट हो गया। तो डियर स्टूडेंट, ये थे हमारे आज के 30 लघु और अति लघु उत्तरीय प्रश्न। आई होप कि आपको पूरे 30 के 30 समझ में आए होंगे। अगर आपको आए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, यस करके लिखेंगे कि ऑल 30 लिखेंगे, आप कमेंट सेक्शन में ऑल 30 लिखेंगे, ठीक है। तो मैं समझ जाऊंगी कि आपने सारे 30 प्रश्न समझ लिए हैं।
जो हंड्रेड परसेंट, जैसे मैंने शुरू में कहा था कि हमारा जो लक्ष्य है वो हंड्रेड परसेंट का है, तो आप उसके लिए जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न हैं, जो मैप संबंधी प्रश्न हैं, उनको भी अच्छे से तैयार कर लें। जो पिछले साल के जो पेपर हैं उनको भी अच्छे से रिवीजन कर लें। उन सब का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप उनको भी देखें। आप बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट मार्क्स अचीव करें। मेरी आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप इस वीडियो को अवश्य अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, जिससे कि वो भी हंड्रेड परसेंट मार्क्स अचीव कर सकें। आपको आगामी जो परीक्षाएं आने वाली हैं उसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।